नमस्कार मित्रों, पुनिस अस्ट्रालोजी हिंदी के अगले वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है गुरू आ रहे हैं अपने घर वापस धनुराशी में, मकर राशी में नीचस्त थे 30 जून 2020 को गुरू का गोचर धनुराशी में वापस कैसा रहेगा इसका प्रभाव आपके जीवन में इस वीडियो के अन तक जुड़े रहें ये जानने के लिए कि इस गोचर का आप पे क्या असर रहेगा पर इससे पहले वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें और चैनल को बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको मिले मेरी नोटिफिकेशन्स और आपको मिले मौका पुनिस अस्ट्रालोजी हिंदी से जुड़ने के लिए ब्रेस्पति देव गुरू अपनी गोचर मकर राशी में छोड़ करके धनुराशी की ओर प्रवेश कर रहे हैं और धनुराशी में वो वक्र गती से 30 जून 2020 को प्रवेश करेंगे गुरू का गोचर सेप्टेंबर के महीने तक, मिड सेप्टेंबर तक धनुराशी में वक्री और फिर मारगी हो जाएंगे यहाँ पे कुछ बातें आपको ध्यान देने की जरूरत है पहले पिछले साल गुरू का जब गोचर धनुराशी में हुआ तो वो विर्शिक राशी से हुआ था विर्शिक राशी से धनुराशी में गुरू का प्रवेश केतू को फेस करते हुआ वो केतु की ओर बढ़ रहे थे, यानि गुरू और केतु आपस में कोलिजन करने वाले थे, वो आपस में भेड़ जाते, एक दूसरे को क्रॉस करते, पर यहाँ पे गुरू की जो गोचर गती है, वो केतु के पीछे है, यानि यहाँ पे केतु आगे आगे और गुरू पीछे तो इसका प्रभाव आपके जीवन पर क्या पड़ेगा? आपको ये जानना होगा कि गुरू ने नीचस्त अवस्था में कैसा परिणाम दिया? ये आप सभी जानते हैं कि पिछले कुछ महिनों में आपके जीवन में क्या बीता? ब्रहस्पती जब नीचस्त होते हैं और खासकर अगर नीच भंग का योग बनता है शैनी के साथ तो ये ब्रहस्पती खुद कुछ नया सीखने के लिए जाते हैं जैसे कि कोई टीचर कुछ अच्छा और सिखाने के लिए अपने आपको और कुछ जानने के लिए जाता है तो अपने ग्यान को शैनी के साथ शेयर करने, शैनी के साथ मेसेज शेयर करते हैं, शैनी इनके साथ मेसेज एनरजी एक्सचेंज होता है, कोई वारता लाप तो नहीं, पर एनरजी एक्सचेंज होता है, उर्जा का एक्सचेंज होता है, और फिर वो उर्जा, शैनी की उर्जा, गोचर से ब्रहसपती धनुराशे में आ करके हम सभी के उपर उस उर्जा की वर्षा करते हैं अब इस उर्जा की वर्षा से हमें क्या मिलेगा हमें मिलेगा अपने अस्तित्व का भान हमें मिलेगा अपने अस्तित्व की जानकारी हम क्या हैं हमारे साथ जीवन में पिछले कुछ महीने में जो भी personal life में global क्या पता हो रहा है पता नहीं लेकिन personal life में जो भी हुआ वो क्यों हुआ ये finance sector में हमें क्या देगा हम इतने उतावले क्यों थे हमारे जीवन में इतनी उतल उतल की हुआ है बर महीने के बाद ये सत्य जो आपको नहीं पता चल रहा था अब पता चलने लगेगा किन माध्यमों से पता चलेगा गुरू है तो आपके गुरू से पता चलेगा पिता से पता चलेगा इश्वरी शक्ती से पता चलेगा जोतिशी से पता चलेगा या किसी खुद आपके जो गुरु हैं, जो गाइड हैं, जो मित्र हैं, जो आपको सला देते हैं, उनसे आपको पता चलेगा तो यहाँ पे आपको इस गोचर गती जो वक्र गती है गुरू की इसको बहुत गौर से देखना है कि जो गोचर में वक्री ग्रह होता है वो पृत्वी के काफी करीब होता है वो फोकस्ड होता है वो काफी जादा अपनी एनरजी को कंसेंट्रेट करके एकाग्र करके कारे करन मार्ग प्रदर्शित करेंगे परिवर्तित करेंगे उसी तरह से आपके जीवन का भी मार्ग प्रदर्शित होगा पत्प्रदर्शन करेंगे परिवर्तन करेंगे आपके जीवन में सकरात्मक उर्जा आपके भीतर भरेंगे धन संपदा और समरिद्धी के लिए योग काफी का आपके मन के भीतर कौन सा तुफान आया, आपके अंदर कौन सा द्वंद उत्पन हुआ, इन बातों को कहीं किसी किताब में, किसी कौपी में, नोट डाउन करें, लिखित रूप में इसको लिस्ट करें, और फिर एक-एक इवेंट के पीछे एनालिसिस करें, जुलाई का महिन आप तो कुछ यूँ ही बिताएं, इससे आपको एक फाइदा होगा, कि आपको जानकारे मिलेगी, कि आपके जीवन में क्या घटित हुआ, क्यों घटित हुआ, क्योंकि ये गुरु ग्यान ही तो देने आए हैं, आपको ग्यान मिलेगा, तो आगे का रास्ता बड़ा सफल ह बड़ा सरल हो जाएगा, क्योंकि जब ग्यान मिलता है, तो प्रभू की दृष्टी के समान होता है वो ग्यान, और ये ग्यान आपको आपके मस्तिश्क को उजागर करेगा, और मस्तिश्क में एक आत्मबोध उत्पन्न करेगा, और आपको अपनी गल्तियां और अपनी पहानी आपके हाथों में है, क्योंकि शनी अपने मकर राशी में, कर्म की राशी में, खुद वक्रगती में हैं, यानि वो ये बता रहे हैं कि आपका कर्म भी काफी केंद्रित होना चाहिए, काफी एकाग्र होना चाहिए आपका ध्यान, और आपको अपने कर्मों का भान भ गुरू यानि ब्रहस्पती, पुराणिक जो ग्रंथ हैं, उनको इंडिकेट करते हैं। तो हमें आंसर वहां से मिल सकता है, हमें वेद और पुराणों का अध्यान करना चाहिए, और आपके लिए काफी अच्छा में एक उपाय बताता हूँ, संस्कृत भाशा, इसको सीखना शुरू करें आप, अगर आपको गुरू का फायदा चाहिए, तो आप संस्कृत भाशा का उपयोग ज्यादा करें, गुरू को संस्कृत बहुत प्रिय है, क्योंकि जितने भी हमा बहुत जल्द एक ऐसे पायदान पे पहुँच जाएंगे, जहां से आप अपने आपको एक अलग ही दिशा में पाएंगे, एक अलग ही जीवन आप देखेंगे, एक अलग फ्यूचर, एक अलग भविश्य आपके सामने आके खड़ा हो जाएगा, इस समय बहुत ज़्याद चौथे भाव में हैं, छटे भाव में हैं, दस्वे भाव में हैं या लगन में हैं, जिस भाव में धनुराशी होगी उस भाव का construction स्टार्ट हो जाएगा, नर्माण कारे शुरू हो जाएगा और बदलाव आने वहीं से आपको सबसे ज़्यादा दिखाई देंगे, तो आपको अगर एक बार समझ में आ गया कि ये ब्रेस्पती आप से कहना क्या चाह रहे हैं, उसके बाद आपको पीछे मुण के देखने की जरूरत नहीं होगी, परन्तु अभी एनालेसिस करना बहुत जरूरी है. इसमें सबसे ज़्यादा जो प्रभावित राशियां होंगी, वो धन राशी है, क्योंकि गुरू का गोचर हो रहा है, उसके साथ साथ जो सबसे ज़्यादा प्रभावित राशी है, उसके बाद मेश राशी, क्योंकि उसके धर्म के भाव में गुरू का गोचर है, इसके आपका मस्तिष्क कहेगा कुछ और सरकम्स्टान्स और लोग कहेंगे कुछ तो एक द्वंत की भावना आपके अंदर काफी प्रबल हो जाएगी। इसके बाद साथ करकराशी अगर आपकी है यानि कि अगर आपका चंद्रमा करकराशी में है तो ब्रहस्पती का ये गोचर आपके अश्टम भाव में होगा या आपको ओकल्ट या स्पिरिच्वल साइन से अध्यात्म से सबसे बड़ी उन्नती प्राप्त होने की संभावना ब वक्त अभी आया है जो समय है अंतराल ये अध्यात्मिक है आपको ये चार मेने अध्यात्म के रास्ते से जीना होगा आप चाहे किसी भी धर्म के हो अध्यात्म धर्म से परे है अध्यात्म सब धर्मों का सम्मिलन है और अध्यात्म के रास्ते से आप आगे बढ़ेंगे त आपको उर्जा देंगे, ये गुरु आपको संपन्नता देंगे, ये गुरु आपको आपकी गलतियों के बारे में भी बताएंगे, यानि कि आपको अपने सबसे भए, सबसे बुरे भए का सामना भी करना पड़ेगा, कहते हैं न, you have to face your worst fear, तो वो आपको करना पड़ेगा, आपको अपने हिम्मत को एकटा करना है, आपको अपने मस्तिश्क को एकागर करना है, और आपको अपने अंदर एक सरिंडर की भावना उत्पन्न करनी है, एक gratitude, एक thankful धन्यवाद की एक भावना आपको उत्पन्न करनी है, और इश्वर जिस मार्क पे आपको लजाना चाहते हैं उस मार्क पे स्वतह ही चलने को एग्री करना को स्वतह चलने के लिए आप एग्री कर जाओ राजी हो जाओ यहीं तो ब्रहस्पती चाहते हैं अगर आप इश्वर के पत्थ पर चलते हैं तो आप देखोगे कि maximum जो solution है आपको मिल रहे हैं उपाय आपको मिल रहे हैं किसी न किसी जरीय से किसी न किसी माध्यम से आपको आपके सवालों के जवाब मिलने शुरू हो जाएंगे तो दोस्तों अगर आप किसी भी तरीके से परिशान हैं तो definitely आप consultation तो किसी भी जोतिश से आप ले सकते हैं लेकिन अगर आप जोतिश से consultation लेने में असमर्थ हैं या आप पहुँच नहीं पा रहे हैं तो गुरू का ध्यान करें भईश्वर को गुरू माने और accept करे चीजों को जो काम, करोध, लोब, मो, मद, भेद, अहंकार जैसी जो थुटियां हैं जीवन में वो मिटाने का समय हैं तो आपका focus इसी तरफ होना चाहिए क्या आप ये समय गमाद होगे या आप इस समय का भरपूर उपयोग करोगे ये तो आपके हाथों में हैं लेकिन मैं यही चाहूँगा कि आप इसका भरपूर उपयोग करें और अपने भीतर के तमस को मिटा करके रोष्णी की ओर आगे बढ़ें असतो मा सद गमया तमसो मा जोतर गमया मृत्यूर मा मृतम गमया ओम शान्ति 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 इसके साथ मैं पुनीत आपसे अलविदा लेता हूँ मिलूँग आगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते